Hey guys, welcome back. स्वागत है आपका poultry Kishaan के यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हो कि मैं इस वाले फार्म पे आते रहता हूँ, ये हमारे मदन भाई का फार्म है। तो अभी उन्होंने जस्ट अपने बराबर में जो कंस्ट्रक्शन चल रहा था, तो अभी ये वाला फार्म अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, अभी बनना बाकी है। और देखिए उन्होंने मतलब बहुत चीप एंड बेस्ट तरीके से और मजबूत फार्म उन्होंने ये तैयार किया है। इसमें कुछ कुछ बल्लियाँ हैं, कुछ इसमें पिलर हैं, ठीक है, कुछ लोहा भी लगा हुआ है और ऊपर ये वाइट कलर की कुछ आ, कपड़ा टाइप का लगा रखा है। अब इनसे मुलाकात करेंगे और पूछेंगे कि ये क्या है और इन्होंने ये क्यों लगाया है, ठीक है। और ये पूरा पूरा पाँच हज़ार बच्चों का है। अब उनसे इसकी जानकारी लेंगे कितना फार्म है। एक फार्म उनका ये पक्का वाला है, देखिए काफ़ी एक्सपीरियंस वाले हैं, तो उन्होंने सोचा कि कम बजट में कैसे बढ़िया फार्म तैयार किया जाए और मतलब मजबूत फार्म जो आराम से कई वर्षों तक इनके साथ बना रहे और काम ये इसमें करते रहें। तो इधर हमारे मदन भाई हैं, तो ये आपको हर वीडियो में मिल जाएंगे बात करते हुए, और काफ़ी अनुभव वाले आदमी हैं। तो नमस्कार मदन भाई।
नमस्कार।
तो ये जो फार्म है ये अब आपने अब बनाया है, जब आप हम आए थे तो आप ये हमें बता रहे थे कि उस टाइम इसकी ये पिलर वगैरह लगे हुए थे। तो भैया ये बताइए कि ये जो वाइट कलर का आपने इसके ऊपर क्या लगाया है?
वाइट कलर का कपड़ा है, स्ट्रेचर वाला। जी, स्ट्रेचर वाला कपड़ा ये जो टेंटों में यूज होता है, टेंट के काम में यूज होता है।
स्ट्रेचर वाला कपड़ा है। अच्छा अच्छा, ये कहाँ से? अच्छा, जो टेंटों में यूज़ होता है। अच्छा, तो ये कपड़ा आपने क्यों लगाया है?
ये कपड़ा हमने इसलिए लगा रहा है, इसके ऊपर पन्नी आएगी, पन्नी का हम मैट गिरेंगे, जो मैट चलती है ना टेंट में, वो मैट गिरेंगे।
जी। जी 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 जी
तो वो मैट जो है पन्नी को नहीं ख़राब होने की और पन्नी को जो है कपड़ा नहीं फटन देने का।
जी। अच्छा
फिर नीचे से छत बिल्कुल वाइट रहेगी और क्लीन रहेगी।
अच्छा, मतलब ये है कि इसमें हमारा मतलब फ़ायदा है, हमें इसमें नुकसान नहीं होने वाला।
जी बिल्कुल बिल्कुल। और किसी भी तरीके की तपिश, गर्मी, ये कपड़ा नीचे नहीं आने देगा।
हाँ। अच्छा मदन मदन भाई ये बताइए, कुछ लोग इसमें क्या बोलते हैं, वो चटाई वगैरह का इस्तेमाल करते हैं क्या, तो वो मतलब ज़्यादा सक्सेस है या ये वाइट वाला सक्सेस है जो आपने लगाया है?
ये वाइट वाला सक्सेस है, चटाई वगैरह नहीं, उसे पानी लगता है गल जाता है।
अच्छा
कपड़ा कभी गलता नहीं है, जल्दी से पानी लगता है।
अच्छा, कपड़ा गलता नहीं है।
जी कपड़ा गलता
अच्छा, जैसे कि आपने एक फार्म पक्का बनाया है, ये आपका अनुभव है कि आपने अभी फार्म अपना एक कच्चा बनाया है, तो क्या कारण था कि आपको ये कच्चे कच्चे में मतलब ज़्यादा मज़ा आ रहा था, पक्के में इतना मज़ा नहीं आ रहा?
जी नहीं, देख लीजिए पक्के का एक अपना एक अलग मज़ा है और कच्चे का भी एक अलग मज़ा है।
मैंने सुना है कि कच
मगर मैंने ये जो हमारे जो दर्शक देख रहे हैं और जो बंदा पाँच हज़ार बच्चों का सेट बनाना चाहता है लो बजट में, तो उनको उनके लिए बनाया है सबसे ज़्यादा।
जी जी
मुझे इस सेट को देख के लो बजट में पाँच हज़ार बच्चों का सेट तैयार हो जाएगा।
जी। अच्छा अच्छा अच्छा।
तो मदन भाई, ये आपकी कितनी कैपेसिटी है फार्म की?
ये पाँच हज़ार बच्चों की कैपेसिटी का फार्म है। जी।
अच्छा और आपका करीब करीब ये कितना छः, साढ़े छः हज़ार बच्चों को शायद उस वाले, उस साइड वाले फार्म में?
हाँ सात हज़ार बच्चों का सेट है वाला भी हमारा।
तेरह हज़ार की पोइट्री आपके पास इस टाइम हो, मौजूद है, हो जाएगी।
जी, इस टाइम मौजूद।
मतलब यह है कि अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है तो ये हो जाएगी।
हम्म।
तो मदन भाई, इस फार्म को अगर कोई किसान भाई, कोई हमारा मित्र बनाना चाहे इस तरीके से कपड़ा डाल के, देखो जैसे मैं इसके नीचे खड़ा हूँ तो मुझे इसमें गर्मी का एहसास बहुत कम हो रहा है अभी, क्योंकि खाली कपड़ा है, अभी इसके ऊपर कुछ डला नहीं है। तो अगर कोई इस इस फार्म को बनाना चाहे तो लगभग पाँच हज़ार कैपेसिटी के फार्म में लगभग कितनी कॉस्ट आ सकती है?
लगभग कम से कम कम से कम दो लाख रुपए।
दो लाख रुपए पाँच हज़ार वाले उसमें फार्म में लग जाएगा।
ये हमारा जो सेट बन रहा है पाँच हज़ार बच्चों का, ये बस दो लाख रुपए से ऊपर नहीं जाएगा।
जी।
ये दो लाख के अंडर में का होगा।
अंडर मतलब टोटल सामान इसमें लाइट से लेकर पानी से लेकर डब्बे से लेकर टोटल सामान दो लाख में तो तैयार हो जाएगा।
मैं डब्बों सहित। जी जी जी। दो लाख तैयार हो।
तो दोस्तों देखिए, बहुत अच्छी बात है कि दो लाख में इस तरह का फार्म ये तैयार हो जाएगा और इसमें काफ़ी डब्बे लग, कम से कम मेरे हिसाब से इसमें पचास साठ हज़ार के डब्बे भी इसमें लग जाने हैं। और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया फार्म है। और देखिए, मैं आगे अभी इस फार्म के नीचे चल रहा हूँ तो वाइट कपड़े का इतना फ़र्क लग रहा है कि मेरे को इसमें गर्मी का एहसास बहुत ही कम हो रहा है, बहुत ही कम हो रहा है। अभी मैं किसी टीन वाले फार्म में, मतलब जो सीमेंट की चादर वाले, चादर होती है, उस वाले फार्म में जाके अगर टेम्परेचर नापूँ तो लगभग लगभग सिंगल कपड़े में, ये सिंगल कपड़ा है और जो टीन वाला चादर है, सीमेंट वाली चादर है, उसका टेम्परेचर लगभग लगभग बराबर होगा और इसका ही थोड़ा सा कम लगेगा, क्योंकि ये जो है ना कपड़ा वाइट वाला, ये जो आपकी सूर्य की किरण है, सूर्य की रोशनी है, उसको पीछे बैक कर देता है, मतलब उसका उसको अवशोषित नहीं करता। अगर अवशोषित करेगा तो क्या होगा कि नीचे गर्मी होगी, तो इसलिए इसमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा है। और इसकी एबिलिटी, मदन भाई, अगर ये कपड़ा अगर कोई लेना चाहेगा तो ये मतलब कोई ऐसी जगह है जहाँ से ये मिल जाएगा?
हाँ बिल्कुल मिल जाता है।
अच्छा अच्छा, अमरोहा में।
अमरोहा में है एक। हाँ अमरोहा में। वो जो दिल्ली से लाते हैं पुराना टेंट का सामान।
अच्छा, ये मतलब पुराना टेंट का सामान अमरोहा में जहाँ मिलता है। चलिए एड्रेस हम उनको दे देंगे अगर किसी भाई को चाहिए होगा तो।
हाँ राज टेंट हाउस के नाम से है अमरोहा में।
अमरोहा में, ठीक है, वहाँ से ये कपड़ा अवेलेबल हो जाएगा।
जी जी जी। हाँ दिल्ली से ही मिलता है, दिल्ली में मिल जाता है पुराना।
अच्छा इसका, अच्छा इस कपड़े की मतलब कितनी कॉस्ट आ गई इस कपड़े को पूरे फार्म में लगाने में?
इस कपड़े में ये मान के चलो कम सात से आठ हज़ार रुपये।
अच्छा, सात से आठ हज़ार में देखो पूरा फार्म दोस्तों सात से आठ हज़ार वाले,
दो सौ साठ स्क्वायर फीट हमारा फार्म है लंबा और तीस फीट चौड़ा है।
ठीक है, दो सौ साठ स्क्वायर, यानी दो सौ साठ स्क्वायर फीट, ठीक है।
लंबाई में।
तो ये फार्म की लंबाई चौड़ाई बताई मदन भाई ने। और देखिए मदन भाई, कभी तो आपने इसमें सीमेंट का यूज़ किया है पिलर का, ठीक है, कभी इसमें लोहे के स्तंभ दिए हैं, यहाँ पर आपका सीमेंट का स्ट्रक्चर आ गया, ठीक है। तो इस ये क्या कारण था, मतलब इसकी मजबूती देने के लिए बीच बीच में, और अच्छा जगह जगह मजबूती होगी।
जी जगह जगह मजबूती होगी इससे। किसी वजह से सीमेंट के पिलर में अगर कोई दिक्कत है तो हमने ये लोहे का पिलर खड़ा है। जी कहीं कहीं हर जगह एक दूसरे को सपोर्ट किया है इस चीज़ से।
अच्छा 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 अच्छा। अब इस जो जैसे ये वाइट वाली छत, वाइट वाला आपने कपड़ा लगा दिया मदन भाई, तो इसके ऊपर पन्नी आएगी, पन्नी के ऊपर मैट आएगी।
जी इसके ऊपर मैट है।
अच्छा वो मैट दिखा सकते हो आप, कौन सी मैट है?
हाँ बिल्कुल मैट दिखा देंगे।
तो चलिए मदन भाई हमें मैट दिखाएंगे।
हमारे दूसरे वाले फार्म में पड़ी है मैट।
ये अच्छा ये देखिए उधर मैट पड़ी है, तो चलिए एक बार दिखाई देते हैं। और उस अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है काम दोस्तों, मेरे हिसाब से ये 10 से 15 दिन में इस, इस फार्म को कंप्लीट कर देंगे।
अभी तो हमारा काम चले रही
और काफ़ी एक्सपीरियंस वाले आदमी हैं, तो भैया अपना कम बजट में उन्होंने काम करा है, बहुत बढ़िया। और देखिए एक फार्म तो कम बजट का है हमारा ये वाला, ठीक है। और इधर देखिए ये है भाई लोहा लाट फार्म, ठीक है, इसको कहते हैं फार्म। इसकी तो बात ही अलग है, पूरा लोहे का स्ट्रक्चर है, ये भी हमारे मदन भाई का है। और आप देख सकते हैं ये इस टाइप की मैट है।
ये मैट।
और अच्छा ये वाली वो मैट होती है जो कारपेट वगैरह मतलब टेंट में नीचे बिछाने में।
टेंट में यूज़ होती है नीचे बिछाने के लिए। उसके जो वेस्टेज होती है उसके बाद में ये यहाँ यूज़ हो जाएँगे हमारे पास।
अच्छा मदन भाई ये ये जो जो आई है ये कार, कारपेट, ये किस कॉस्ट में आई है?
ये साढ़े तीन सौ रुपये की दस बाई वो छः बाई सॉरी तीस की है।
अच्छा छः बाई तीस की लगभग, यानी छः फुट चौड़ी या तीस फीट लंबी।
जी लंबी होती है।
अच्छा ये ये भी वहीं पे अवेलेबल हो जाएंगी?
हाँ ये भी वहीं पर अवेलेबल है।
करीब लगभग लगभग कितने रुपए का पीस पड़ जाएगा?
साढ़े तीन सौ से चार सौ रुपये का पीस है ये अच्छा क्वालिटी में बढ़िया क्वालिटी में।
अच्छा साढ़े तीन सौ से चार सौ का पीस है। इसकी अवेलेबिलिटी मतलब जैसे कि मतलब सीजन होता है उस वाइज से इसका रेट भी बदलता रहता है, ठीक है।
जी।
तो देखिए ये भी आप
एक हमारा फार्म ये भी है ये भी ठंडा फार्म है बिल्कुल वो भी ठंडा रहेगा।
ये देखिए दोस्तों, इस फार्म की तो दोस्तों बात ही गजब है। ये फार्म मैंने कई बार वीडियो शूट किया है, आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन फार्म है। मैं आपको दिखाता हूँ। इस पे जो कार काम किया गया है दोस्तों, गाटर पे जो पत्थर है आपका रेड पत्थर होता है, ठीक है, जो कौन सा स्टोन बोलते हैं मतलब रेड स्टोन, ठीक है, रेड स्टोन बोलते हैं, उस पे ये फार्म बना गया है।
रेड रेड स्टोन रेड स्टोन ये भी हमारा ठंडा फार्म है बिल्कुल ठंडा है।
ये भी ठंडा फार्म है। और देखिए एक भाई का कमेंट आया था, सर जो आपने वीडियो शूट किया था तो इस फार्म में के में क्या लगा हुआ है, कैसे बना, तो देखिए बिल्कुल डबल स्टोरी बनाने के लिए फार्म बनाया गया था, डबल डेकर जिसको बोलते हैं।
Double decker double decker triple decker किसी भी तरीके से बना सकते हो आप इसे ऊपर तक।
हाँ डबल डेकर मतलब ये वेट ले लेगा।
वेट ले लेगा। इस पर तो मंजिल पे मंजिल ढाया जा रहा है।
देखिए
डबल डेकर ट्रिपल डेकर भी बना सकते हैं। हाँ इसका ये पिलर है बिल्कुल।
अच्छा अच्छा अच्छा, क्योंकि क्योंकि ये काफ़ी हैवी पिलर दिए गए हैं, काफ़ी मतलब ये समझ लो कि बहुत शौक से और बहुत समय निकाल के बहुत सही तरीके से फार्म बनाया है मदन भाई ने। अब आप इनका साइड का फार्म भी देख सकते हैं। तो ये है वो फार्म है जो पैसा कमा के देगा। मतलब भाई इसकी लाइफ कितनी होगी लगभग इस वाले फार्म की बराबर वाले की?
कम से कम कम से कम पाँच साल।
पाँच साल। तो बिल्कुल सही बताया है कि पाँच साल तो कम से कम इसकी लाइफ जानी है, और पाँच साल में ये अपनी कॉस्ट का पाँच गुना तो दे ही देगा लगभग, दस गुना भी दे सकते।
जी पाँच से दस गुना भी दे सकता है अगर कमाने वाला बंदा है तो।
देखिए दोस्तों पाँच साल में पाँच से दस गुना भी इसके इस फार्म की कॉस्ट से इसका डबल मिल जाएगा, ठीक है। और देखिए जो सही बता, वो ऐसा नहीं कि मदन भाई ने गलत बताया कि भाई इसकी पंद्रह साल बीस साल आपको चला सकते हैं, पाँच साल आप इसको बिल्कुल आराम से फार्म को चला सकते हैं, क्योंकि लो बजट फार्म है, पाँच साल इसकी वो है लाइफ है। आप देखिए, लोग लोग कहते हैं कि यार बिज़नेस करने के लिए हमको क्या कहते हैं, बहुत ज़्यादा पैसे की आवश्यकता होती है। देखो दोस्तों, पैसे की आवश्यकता तो होती है, साथ ही साथ जो माइंड है, जो दिमाग है, उसको सही तरीके से सही सही जगह पे लगाना आवश्यकता होता है। मदन भाई, अगर ये वाला फार्म सपोज करिए कि आप ना बना के कोई और बना दिया होता, ठीक है, तो इसमें वो कितनी कॉस्ट खर्च कर लेता?
कच्चा फार्म बनाने में कम से कम साढ़े तीन लाख रुपए से कम नहीं होता। पाँच हज़ार बच्चों का जी।
साढ़े तीन लाख रुपए। तो देखिए देखिए दोस्तों, साढ़े तीन लाख रुपए कम से कम इस फार्म में कॉस्ट आ जाती है। ये एक्चुअल है, मैं, मेरी परखी भी है, मैंने भी फार्म बनाए हैं, तो साढ़े तीन लाख रुपए की खर्च इसमें आ जाता कच्चा बनाने में भी।
वो भी कच्चा बनाने में।
क्योंकि देखिए एक एक तो होता है कि एक एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा नॉलेज वाला होता है। अब इससे क्या होगा कि देखिए, जैसे ये वाली मैट है, अब इस मैट से एक फ़ायदा होगा नहीं, बीच में पन्नी आ जाएगी, आपकी गर्मी होती है तो अगर ये मैट भी गीला हो जाएँगी ना, गीली, इसको गीला कर देंगे सावर से, किसी तरह से पानी डाल के, तो उसमें इतनी कूलिंग आएगी कि आप ज़बरदस्त वाली, ये समझ लो जो जो आपके जो सीमेंट वाली चादर वाले फार्म है, वो फार्म भी उसके आगे फेल हो जाएंगे।
बिल्कुल नहीं जाना
तो देखिए, ये था मदन भाई के फार्म, और अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है और चल रहा है। तो आप देख सकते हैं कि बिल्कुल बराबर बराबर बनाए हैं। बीच में आप एक क्वेश्चन और था कि बीच में हम दोनों फा, दो फार्मों के बीच में कितनी जगह छोड़ें, मदन भाई कितनी जगह होगी लगभग लगभग ये तीस फीट।
तीस फीट।
देखिए, मैंने आपसे बीस फीट के आसपास बताया था, पंद्रह से बीस फीट तो मिनिमम होनी चाहिए, तीस फीट छोड़ा है, इसलिए छोड़ा है कि एक फार्म की बीमारी दूसरे फार्म में ना जा पाए। जो वायरल वगैरह है, अगर एक फार्म में आ गया किसी जैसे वायरल, तो दूसरे फार्म में उसका बचाव हो सके। और बहुत सारी चीज़ें डिपेंड होती हैं, अगर बीच में आप स्पेस देते हैं तो हवा का वेंटिलेशन अच्छा होता है, बहुत बढ़िया काम होता है। तो दोस्तों, ये था एक छोटा सा वीडियो आप सभी की नॉलेज के लिए। अगर कोई भी आपके क्वेश्चन होंगे तो मदन भाई से आप संपर्क कर सकते हैं और इस चैनल के साथ बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक्स फॉर वॉचिंग।